नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel AB tech में। दोस्तों 21 दिसंबर सायंकाल की महत्वपूर्ण खबरें जान लेते हैं। कई सारी अपडेट निकल के आ रही हैं। सबसे पहले बात करेंगे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर के। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में दोस्तों आप लोग जानते हैं कि कई दिनों से अभ्यर्थी धरना प्रदर्शन कर रहे थे। अभ्यर्थियों का कहना है कि यहाँ पर जो दिव्यांग आरक्षण का मामला है उसको सही से पालन नहीं किया गया। अभ्यर्थियों को चार परसेंट दिव्यांग आरक्षण का लाभ मिलना चाहिए, लेकिन उनको तीन परसेंट ही दिया गया है। 2016 का जो एक्ट है उसके अनुसार अभ्यर्थियों को आरक्षण का लाभ नहीं दिया गया। बहुत सारे अभ्यर्थी कई दिनों से धरना प्रदर्शन कर रहे थे और आज इन अभ्यर्थियों पर पुलिस ने बेरहमी से लाठीचार्ज किया। आप लोग तस्वीरें देखेंगे तो आप खुद इसको यकीन कर लेंगे कि हाँ, ऐसा भी पुलिस क्या मारती है। और वहीं पर बेसिक शिक्षा मंत्री ने इस बात का खंडन किया है कि उनहत्तर शिक्षक भर्ती में कोई भी गड़बड़ी नहीं है, भर्ती पूरी तरीके से सभी नियमों नियमों को पालन करते हुए की गई है। दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, भारत समाचार की तरफ से ट्वीट करके बताया गया कि उनहत्तर शिक्षक भर्ती मामला एससीईआरटी कार्यालय के पास हजारों अभ्यर्थी जमा, हजारों अभ्यर्थी कर रहे थे हवन पूजा। धरना प्रदर्शन के दौरान पुलिस का लाठीचार्ज, लाठी में एक अभ्यर्थी का सिर फूटा। यह आज शाम की ही अपडेट है और यहाँ पर कुछ तस्वीरें भी आप लोग देख पा रहे हो, कुछ अभ्यर्थियों ने पोस्ट की है किस तरीके से पुलिस ने इनकी पिटाई की है। आप लोग इसकी पीठ पर आप लोग इसके निशान अच्छे तरीके से देख पा रहे हो। तो इस तरीके से आज पुलिस ने इन पर लाठीचार्ज किया, हल कोई भी नहीं निकला है। अभ्यर्थियों का जो प्रतिनिधिमंडल था दोस्तों वो अधिकारियों से बात करने के लिए गया, लेकिन अधिकारियों ने वही कहा कि जो भर्ती प्रक्रिया पूरी तरीके से नियमों के अधीन ही की गई है, कि इसमें कहीं से कोई भी किसी भी कानून का हमने उल्लंघन नहीं किया है। ये सारी बातें आज कही हैं। शिक्षा मंत्री ने इस बात को मीडिया के सामने बताया कि भर्ती पूरी पूरी तरीके से नियमों के अनुसार ही की गई, किसी भी चरण में किसी भी प्रकार का कोई भी इसमें गड़बड़ी नहीं है। बात कर लेते हैं स्कॉलरशिप को लेकर के। तो आप लोग जानते हैं उत्तर प्रदेश में इस साल कोरोना के कारण सब कुछ लेट ही चल रहा है। उत्तर प्रदेश का पूरा ऑल ओवर इंडिया में यही हाल है, बल्कि ऑल ओवर वर्ल्ड बोले तो ज़्यादा सही रहेगा। तो यहाँ पर दोस्तों उत्तर प्रदेश शासन ने एक बार फिर से स्कॉलरशिप की जो डेट है वो बढ़ा दी है। स्कॉलरशिप की जो अपडेट बढ़ाकर की गई है वो यहाँ पर अब 10 जनवरी कर दी गई है। कक्षा 11, कक्षा 12, बीए, बीएससी, बीकॉम, एमकॉम एवं बीएड वगैरह जो भी छात्र हैं वो अब 10 जनवरी 2021 तक अपना फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है, इस साल देखा जाए तो उत्तर प्रदेश शासन ने यानी समाज कल्याण विभाग ने कहें तो कई बार स्कॉलरशिप की डेट बढ़ाई है, तो एक बार फिर से इसकी डेट जो है वो बढ़ा गई बढ़ा दी गई दसमोत्तर कक्षाओं के लिए एवं अन्य ग्यारह बारह की कक्षाओं के लिए। तो यहाँ पर 10 जनवरी तक छात्र जमा कर सकते हैं अपना ऑनलाइन फॉर्म, मतलब ऑनलाइन रूप से, और उसके बाद तीन दिवसों में अपना प्रिंट आउट कंप्लीट कर सकते हैं और चार दिन के अंदर जा कर के यानी 14 जनवरी 2021 तक अपना विद्यालय में जमा कर सकते हैं। विद्यालय में जमा करने के बाद बाकी सारा काम स्कूल का होता है, कब फॉरवर्ड करना है कब का करना है उसकी सारी डिटेल्स यहाँ पर नीचे दी गई। आप लोग चाहें तो हमारी वेबसाइट पर जा कर के इस नोटिस को डाउनलोड कर सकते हैं।
बात कर लेते हैं TGT PGT update को लेकर के। TGT PGT में आप लोग जानते हैं दोस्तों, चयन बोर्ड ने आश्वासन दिया था कि TGT PGT 2020 की जो भर्ती है लास्ट दिसंबर तक इसके विज्ञापन जारी कर दिए जाएंगे। वहीं पर 2016 के जो पेंडिंग रिजल्ट हैं वो आज या कल से ही आने शुरू हो जाएंगे, ऐसा आश्वासन चयन बोर्ड ने दिया था। देखा जाए तो 17 दिसंबर को चयन बोर्ड का धरना प्रदर्शन हुआ था, पहले तो 15 को हुआ था युवा मंच के द्वारा, उसके बाद 17 को हुआ प्रतियोगी मोर्चा के द्वारा, और तब से देखा जाए तो लगभग पाँच छः दिन का समय हो चुका है, लेकिन अभी तक एक भी रिजल्ट जारी नहीं किया गया है। अभी हाल ही में मैंने वेबसाइट चेक कर लिया, लेकिन कोई भी रिजल्ट अभी तक वहाँ पर जारी नहीं किया गया है। आप लोगों से बहुत से छात्र जो लगातार पूछ रहे हैं क्या सर चयन बोर्ड रिजल्ट जारी करेगा या नहीं जारी करेगा, तो दोस्तों अभी तक इसकी कोई लेटेस्ट अपडेट प्राप्त नहीं हुए। अपडेट यही है कि अभी तक कोई इसमें रिजल्ट जारी नहीं हुआ, लेकिन चयन बोर्ड ने आश्वासन दिया है कि इसी महीने यानी दिसंबर के अंत तक सभी विषयों के रिजल्ट आप लोगों के जारी कर दिए जाएंगे जो विवाद में नहीं हैं। ठीक है, तो आप लोग इंतज़ार करें, थोड़ा सा धैर्य रखें। मुझे लगता है इस हफ्ते 100% आप लोगों के रिजल्ट जारी हो जाएंगे, चाहे वो विज्ञान हो, अंग्रेजी हो, कला हो या अन्य कोई सब्जेक्ट हो। अगर आपका इंटरव्यू कंप्लीट हो गया तो रिजल्ट 100% जारी होंगे और इसी महीने जारी होंगे। कुछ विषयों का हो सकता है आने वाले टाइम पर थोड़ा सा डिले हो जाए, लेकिन ज़्यादातर जो रिजल्ट हैं विज्ञान वगैरह के, अंग्रेजी के, ये सब इसी महीने जारी हो जाएंगे। ठीक है, जिनके इंटरव्यू भी हाल ही में समाप्त हुए हिंदी में, तो हो सकता है हिंदी के रिजल्ट में थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगे अभी यहाँ पर, लेकिन बाकी जो रिजल्ट है हैं वो आप लोगों को जारी कर दिए जाएंगे। और जो इसका TGT PGT 2020 का नोटिफिकेशन है वो भी दिसंबर माह के अंत तक जारी होने की पूरी पूरी उम्मीद है। तो आने वाले टाइम पर जो भी अपडेट निकल के आएगी हम अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों को शेयर करते रहेंगे। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब ना किया, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। साथ में डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का भी लिंक दिया गया, आप लोग अगर ज्वाइन नहीं है तो वहाँ पर ज्वाइन कर लीजिएगा। जो कुछ भी क्वेरी होती है हम उसका वहाँ पर समाधान करने की कोशिश करते हैं। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।